Dear friends, welcome in our channel. ये है हमारा शॉर्ट वीडियो और इसमें हम सीखने वाले हैं जो periodic table होती है उससे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स। तो आइए सीखते हैं। हमारा पहला फैक्ट है कि जो periodic table है इसमें टोटल जो एलिमेंट है यानी तत्व है वो कितने हैं, तो 119 तत्व है। periodic table में टोटल 119 तत्व हैं, जिसमें से जो प्राकृतिक तत्व है वो कितने हैं, तो 98 तत्व जो है वो प्राकृतिक है, जबकि कृत्रिम जो है वो कितने हैं यहाँ पर, तो 20 जो है इसमें से वो कृत्रिम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, धातु तत्वों की संख्या कितनी है। अब ये जो 119 है इसमें से धातु कितनी है, तो इक्यानवे जो है इसमें धातुएं हैं। नेक्स्ट है, अधातुओं की संख्या कितनी है, तो 27 इसमें यानी 27 जो है इसमें अधातु है और धातुएं कितनी है 91 यानी इक्यानवे है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर्वाधिक उपलब्ध तत्व कौन सा है, तो ऑक्सीजन जो है वो सबसे अधिक उपलब्ध तत्व है periodic table का। periodic table में जो ऑक्सीजन पाया जाता है ये सबसे अधिक उपलब्ध है हमारे नेचर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर्वाधिक उपलब्ध धातु कौन सी है, तो सबसे अधिक मात्रा में एल्यूमिनियम जो धातु है वो हमारी जो अर्थ क्रस्ट है उस पर पाई जाती है, यानी अर्थ सरफेस पर सबसे अधिक अमाउंट में एल्यूमिनियम मेटल पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे हल्का तत्व कौन सा है, तो सबसे हल्का जो तत्व है वो हाइड्रोजन है और हाइड्रोजन क्या है, एक प्रकार की गैस है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे भारी तत्व कौन सा है, तो सबसे भारी जो तत्व है periodic table का वो है ऑस्मियम। क्या है, ऑस्मियम है। नेक्स्ट है, सबसे हल्की धातु तत्व पूछी जाए अगर, तो सबसे हल्की जो धातु तत्व है वो है लिथियम। लिथियम सबसे हल्की धातु तत्व है periodic table की। नेक्स्ट है, द्रव धातु तत्व है, तो ऐसी धातु जो कि द्रव अवस्था में पाई जाती है वो है पारा, जिसका सिंबल होता है एच जी, जिसको हम मर्क्यूरी भी कहते हैं। क्या कहते हैं इसको, मर्क्यूरी भी कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, द्रव अधातु कौन सा है, तो द्रव अवस्था में पाई जाने वाली जो अधातु है वो है ब्रोमीन। ब्रोमीन क्या है, एक द्रव अवस्था में पाई जाने वाली अधातु है। विद्युत का अच्छा सुचालक कौन सा है, तो जो चांदी यानी कि सिल्वर जो एलिमेंट है जिसके लिए हम ए जी सिंबल राइट करते हैं, ये सबसे अधिक सुचालक धातु है। नेक्स्ट है, विद्युत का सुचालक अधातु कौन सी है, एक ऐसी अधातु जो अधातु होने के बावजूद विद्युत के सुचालक है, तो ऐसी है एकमात्र ग्रेफाइट। जो ग्रेफाइट अधातु है या अधातु होने के बावजूद विद्युत की सुचालक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे आघात वर्धनीय तत्व कौन सा है, यानी कि सबसे अधिक जिसको पीट पीट कर हम एक पतली चादर के रूप में परिवर्तित कर सकते हैं ऐसा तत्व कौन सा है? तो ऐसा है सोना। जो सोना है इसको हम बहुत ही एक पतली चादर के रूप में परिवर्तित कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हड्डी एवं दांतों का निर्माण होता है। तो हमारे शरीर में या एनिमल के शरीर में जो भी हड्डियां है वो कैल्शियम की बनी हुई होती है और कैल्शियम भी periodic टेबल में मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे क्रियाशील धातु तत्व है। तो जो सीजियम है ये सबसे अधिक क्रियाशील धातु तत्व है एक। नेक्स्ट है, सबसे क्रियाशील अधातु है। तो सबसे अधिक जो क्रियाशील अधातु है वो है फ्लोरीन। क्या है? फ्लोरीन है। नेक्स्ट है, मिट्टी के तेल में रखा जाने वाला तत्व कौन सा है? तो एक ऐसा तत्व जो कि मिट्टी के तेल में रखा जाता है वो है सोडियम। क्या है वो? सोडियम है। तो ये थे हमारे इस वीडियो के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा and thank you so much for watching this channel. Thank you.